हेलो दोस्तों, welcome to great scholars academy. मैं हूं Sunny jain और मैं वेलकम करता हूं आपका अपने नए टॉपिक में, that is Maslow need hierarchy theory. DIRECTING का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका मैस्लो नीड हायरार्की थ्योरी। तो अगर हम बात करें ये है क्या, तो बेसिकली अब्राहम मैस्लो ने आपकी ज़रूरत को ही थ्योरी बना दिया। यानी कि उन्होंने कहा कि जिस टाइम पर मुझे जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वही चीज़ मुझे उस टाइम पर मोटिवेट करती है। भाई मुझे खाना नहीं मिल रहा, मुझे रोटी नहीं मिल रही, तो दो दिन से मैंने कुछ नहीं खाया, तो सबसे पहले जब मैं काम करने जाऊंगा तो मेरा सबसे प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या होगा, रोटी कमाना। तो यहाँ पर भी वो यही बात करते हैं। उन्होंने हमारी ज़रूरतों को पांच स्टेजेस में बांट दिया। पांच स्टेजेस में सबसे पहली स्टेजेस कौन सी है, psychological needs. Psychological needs basic needs होती हैं, फिर सेफ्टी नीड्स, फिर social नीड्स, फिर एस्टीम नीड्स और उसके बाद सबसे आखिरी में सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड। तो सबसे पहले पढ़ते हैं ये है क्या। तो my motivation is a psychological phenomena. ये कहता है भाई ये आपके बिहेवियर चेंजिंग फिनोमिना है, इसके अंदर आपके माइंड सेट को चेंज करने की कोशिश की जाती है। Need of employees play very important role in the motivation. और आदमी की ज़रूरत को समझना ही Motivation का सबसे बड़ा गेम चेंजर है। कैसे भाई, एक बंदे की सैलरी है टेन थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ, ठीक है, एक बंदे की सैलरी है टेन थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ और एक बंदे की सैलरी है वन लाख रुपीज़ पर मंथ। अब सपोज मैं दोनों को फाइव फाइव थाउजेंड का लालच देता हूँ, भाई अगर तुम अच्छा काम करोगे तो मैं तुम्हें फाइव थाउजेंड पर मंथ एक्स्ट्रा दूंगा। तो ये पाँच हज़ार रुपये सबसे ज़्यादा मोटिवेट किसको करेंगे भाई, दस हज़ार वाले पर्सन को करेंगे या एक लाख वाले पर्सन को करेंगे? तो सिंपल सा लॉजिक है कि भाई सबसे ज़्यादा इन फाइव थाउजेंड की ज़रूरत किसको है, जिसकी सैलरी कम है। तो बेसिकली इसमें क्या चीज़ कही गई कि जो बंदा अपने घर खर्च को मुश्किल से चला पा रहा था, अगर मैं उसे फाइव थाउजेंड एक्स्ट्रा का ऑफर दूं तो वो दिल जान लगाकर काम करेगा। लेकिन जिसकी salary one lakh rupees per month है वो कभी भी ऐसा काम नहीं करेगा, क्योंकि ऑलरेडी ही उसके पास पहले से ही ज़्यादा पैसे आ रहे हैं, वो कभी भी फाइव थाउजेंड के लिए नॉमिनल सी अमाउंट के लिए एक्स्ट्रा हार्डवर्क नहीं करेगा। तो यही चीज़ वो यहाँ पर कहने की कोशिश करता है कि भाई आपको उस टाइम पर कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा मोटिवेट करेगी, यही चीज़ आपकी नीड हायरार्की थ्योरी के अंदर एक्सप्लेन की गई है।
तो to understand the human needs we must learn Maslow need hierarchy theory. तो एक पर्सन को किस किस चीज़ों की ज़रूरत हो सकती है। तो सबसे पहले हमने पढ़ा था साइकोलॉजिकल नीड्स। अगर मैं देखूं इस डायग्राम में सबसे नीचे आपकी साइकोलॉजिकल नीड्स है और सबसे ज़्यादा चौड़ा एरिया उसे दिया गया है। तो इसका मतलब क्या है कि ज़िंदगी में सबसे पहली सबसे ज़रूरी चीज़ है साइकोलॉजिकल नीड्स, ये आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट्स है। भाई सर्वाइव करने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए मुझे क्या चाहिए? रोटी, कपड़ा और मकान, फूड, क्लोथिंग और शेल्टर। तो ये तीनों चीज़ें आपकी इस ज़रूरत में आती हैं। तो मैस्लो ने कहा जी सबसे पहले एक बंदा ज़िंदगी में जॉब करने जाता है तो वो इसलिए जाता है कि उसे रोटी, कपड़ा, मकान मिलता रहे, उसे कोई दिक्कत ना आए, उसके डेली के रोज़ के खर्चे निकल जाए। The employees develop these need for the survival, और ये नीड को हम कहते हैं सर्वाइवल नीड्स। क्यों? क्योंकि जिंदा रहने के लिए सबसे पहली चीज़ यही ज़रूरी है। That's why they are top in the sequence, और सबसे पहले यही आपकी टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए, यही आपकी सबसे पहली चीज़ होनी चाहिए चार्ट के अंदर। दूसरा, जब मैं प्रेजेंट नीड को सेटिस्फाई करूंगा, देखो ये आपकी प्रेजेंट की सिचुएशन को दिखा रहा है। प्रेजेंट का मतलब भैया आज मुझे खाना मिलता रहे। सेफ्टी नीड्स क्या कहती है? सेफ्टी नीड्स बेसिकली हमारी फ्यूचर से रिलेटेड होती है। फ्यूचर से रिलेटेड का मतलब क्या? फ्यूचर से रिलेटेड का मतलब है भाई आज तो खाना मिल गया, आज तो मैंने रोटी खा ली, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि भाई ज़िंदगी भर मुझे खाने की कोई दिक्कत ना आए, मेरी फैमिली को खाने की, सेफ्टी की कोई दिक्कत ना आए। Once present day psychological needs are fulfilled, तो भाई आज की ज़रूरत पूरी हो गई तो लोग किस चीज़ के लिए टेंशन में आ जाते हैं? फ्यूचर के लिए, भाई about their future. As they want to secure their future by making future as they continue to satisfy their psychological needs. तो फ्यूचर में भी उनकी ये बेसिक ज़रूरतें, साइकोलॉजिकल नीड्स पूरी होती रहे तो वो पैसे को जोड़ जोड़ के रखेंगे, वो इंश्योरेंस स्कीम में लगाएंगे, वो आपकी बेसिक फंडिंग यानी कि आपकी इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो यहाँ पर दो तरह की सिक्योरिटी हो सकती है, एक होती है भाई फिजिकल सिक्योरिटी, एक होती है आपकी economic सिक्योरिटी। तो फिजिकल सिक्योरिटी कौन सी होगी? भाई आप बीमार ना पड़ो, आपको चोट ना लगे, कोई आग, कोई दुर्घटना ना हो। economic सिक्योरिटी क्या होगी? आपके पास हमेशा सफिशिएंट फंड अवेलेबल हो, बाई चांस आपका एक्सीडेंट हो जाए, इंजरी हो जाए, तो आप उस चीज़ों को आसानी से मीट कर सको। भाई एक आदमी को पैसे की ज़रूरत क्यों है, क्यों पैसे बचा बचा कर रखता है? भाई फ्यूचर में कोई दिक्कत आ गई, फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम आ गई, तो मेरे पास एटलीस्ट इतने सफिशिएंट फंड्स तो हों जिससे मैं उस चीज़ को मैनेज कर पाऊँ। उसके बाद आपके पास आ जाता है social नीड्स, बिलोंगिंग नीड्स। तो social नीड्स तीसरे लेवल पर आती है। जब मैं प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों चीज़ों को सेफ कर लेता हूँ, पूरा कर लेता हूँ, तब मैं नेक्स्ट लेवल पर जाता हूँ और तब मैं यहाँ पर फ्रेंड्स और दोस्त बनाने की कोशिश करता हूँ। तो लिखता है it means need of love, affection, companionship, friendship. तो कहता है social नीड्स के अंदर आपने क्या पढ़ा? यहाँ पर आपने पढ़ा कि भाई आप social नीड्स को social ज़रूरत को कैसे पूरा करते हो? दोस्त बनाओगे। जब आपको प्रेजेंट की टेंशन नहीं है, फ्यूचर आपने सिक्योर कर लिया, तो अब आप मार्केट में निकलोगे, एरियाज में घूमने निकलोगे, अपने दोस्त बनाओगे। क्यों? ताकि हर बंदा social एनिमल है, वो कभी भी अकेले सर्वाइव नहीं कर सकता। तो becomes more attractive to fulfil social needs of the manager, prefer team work, ये सब चीज़ें। इसके बाद जब आपकी social नीड भी पूरी हो जाएगी, अब आप esteem needs, esteem need basically आप कह सकते हो जी लोग मुझे रिकॉग्नाइज करें। रिकॉग्नाइज का मतलब होता है मेरी पहचान बने उन लोगों के बीच में जो इनको मैंने दोस्त बनाया। तो बेसिकली ये उससे एक लेवल ऊपर हो जाएगी। देखो फोर्थ लेवल पर दिखाई दे रही है ना esteem need, first second third और ये फोर्थ। तो फोर्थ लेवल पर एस्टीम नीड्स मतलब लोग मुझे रिकॉग्नाइज करें, रिस्पेक्ट दे। रिस्पेक्ट दे मतलब आओ जी बैठो सर कैसे हो, लोग मेरे से पूछे, मुझसे मिलना चाहें, ये सब है आपका एस्टीम नीड्स। तो बेसिकली लिखता है it respect and recognition. When above three needs are satisfied then people start demanding the respect themselves in the group. तो जब लोग अपनी सारी तीनों ज़रूरत को पूरा कर लेते हैं तब वो इस नीड के ऊपर भागते हैं। This need is common in higher level employees. तो जैसे मैनेजर्स हो गए, डायरेक्टर्स हो गए, उनके लिए ये नीड काफ़ी कामयाब है। और सबसे आखिरी में आ जाती है self actualisation need. Self actualisation need का मतलब क्या हुआ? सेल्फ एक्चुअलाइजेशन मतलब भाई मैंने अपनी ज़िंदगी का सफ़र शुरू किया था से किसी कंपनी का मालिक बनने के लिए, क्या मैं वो चीज़ कर पाया? एक सिंगर अब गाना गाना शुरू करता है तो वो सोचता है कि वो सिंगिंग इंडस्ट्री के अंदर टॉप लेवल पर पहुंच पाए, जहां तक मेरा पोटेंशियल है मैं वहां तक जा पाऊँ, तो क्या मैं उस पोटेंशियल, उस ऑब्जेक्टिव तक पहुंचा जिसके लिए मैंने सफ़र शुरू किया था। तो this refers to realising और reaching to the aim once the employ become he wants become satisfaction of his actualisation need. तो जो चीज़ मैं बनना चाहता था, जो जिस लेवल पर पहुंचना चाहता था, क्या मैं वहां पर पहुंचा या नहीं? अगर पहुंच गया तब तो ओके है, और अगर नहीं पहुंचा तो मुझे अभी भी और मेहनत करने की ज़रूरत है। यही पांचों नीड आपकी, अ, मैस्लो ने दी। तो देखो अगर, अगर मैं कंपनी लेवल के चार्ट के हिसाब से पढ़ूँ तो हाँ, साइकोलॉजिकल नीड्स कैसे पूरी होंगी? इंडिविजुअल लेवल की बात करें तो फूड, क्लोथिंग और शेल्टर से, और कंपनी इस नीड को कैसे पूरा करती है? सैलरी से। उसके बाद, अ, फिजिकल सिक्योरिटी, सेफ्टी सिक्योरिटी, भाई आपके पास जो है सेविंग्स हो कुछ हो तो आपकी कंपनी कैसे मदद करती है, आपको प्रोविडेंट फंड, पेंशन, ये सब चीज़ें देती है। उसके बाद लव, अफेक्शन और फ्रेंडशिप, ये social नीड्स थी। कंपनी कैसे पूरा करती है? कॉर्डियल रिलेशंस, कलीग से मिलता हूँ जाकर, दोस्तों से मिलता हूँ जाकर। मेंटेन स्टेटस एंड सिक्योरिटी, ये आपकी एस्टीम नीड्स हैं। और जब मैं जाता हूँ वहाँ पर मुझे प्रमोशन मिलती है, स्पेशल स्टेटस मिलता है, तब जाकर मेरी ये नीड कंपनी द्वारा पूरी की जाती है। अचीवमेंट ऑफ सेल्फ एस्पिराइजेशन, ये आपकी थी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड। और आप किसी कंपनी में मैनेजर बनना चाहते थे, डायरेक्टर बनना चाहते थे, आप उस लेवल तक प्रमोट होते होते पहुंच गए, तो कंपनी आपको इस तरीके से इन चीज़ों में मदद करती है। अजम्पशंस की बात करें तो मैस्लो ने अपनी थ्योरी को देते हुए कुछ ढेर सारी अजम्पशंस मानी थी, कुछ चीज़ों को कांस्टेंट मानने की कोशिश की थी, तो यही सब चीज़ें हैं। तो सबसे पहले behaviour of people depend upon their need, human behaviour change with the fulfil of the need. तो वो कहता है कि भाई जैसे जैसे आपकी ज़रूरत पूरी होती जाएगी वैसे वैसे आपकी नीड भी चेंज होती जाएगी। कैसे? स्टार्टिंग वाली नीड के लिए पैसे चाहिए थे, साइकोलॉजिकल के लिए रोटी कपड़े और मकान के लिए पैसे चाहिए थे, तो स्टार्टिंग में मैं पैसे डिमांड कर रहा था, भाई मुझे पैसे ज़्यादा कमाने हैं, पैसे ज़्यादा कमाने हैं, पैसे ज़्यादा कमाने हैं। अब मैंने पैसे कमा लिए, अब मेरा डिमांड नीड चेंज हो गई, अब मैं स्टेटस कमाने के पीछे भाग रहा हूँ। तो यही चीज़ें वो यहाँ पर कह रहे हैं कि भाई आपकी ज़रूरत, आपकी Motivation डिपेंड करती है आपकी नीड पर। तो लिखता है human behaviour change with change in fulfilling of their need. तो बिहेवियर चेंज हो जाएगा जैसे ही आपकी एक ज़रूरत पूरी होगी, आप दूसरे लेवल पर मूव कर जाओगे। जनरली हमेशा बंदा इस हायरार्की को फॉलो करता है। ये हायरार्की चैनल जो है साइकोलॉजिकल नीड से शुरू होता है और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड पर जाकर ख़त्म होता है। ये satisfied can not no longer motivate a person. आज मेरे पास इतने पैसे हैं कि भाई मैं अपनी प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों को सिक्योर कर चुका हूं, तो अब पैसा is not a no longer motivation for me. अब पैसा मुझे किसी चीज़ के ऊपर अट्रैक्ट नहीं कर सकता। ये person move to next level, एक बंदा नेक्स्ट लेवल पर तभी जाएगा जब उसकी लोअर नीड जो है वो सेटिस्फाई हो चुकी हो। तो बेसिकली यही है आपकी मैस्लो हायरार्की नीड। तो यहाँ पर हमने पढ़ा हम किसी भी बंदे को दो तरीके से, दो तरीके से आ, आ, क्या कह सकते हैं भाई, दो तरीके से अट्रैक्ट कर सकते हैं, दो तरीके से उसे आ, लालच दे सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं, इंस्पायर कर सकते हैं ताकि वो आगे काम कर सके। तो हमारे पास दो तरह के इंसेंटिव है, Financial इंसेंटिव और non financial. Financial incentive basically आपके पावरफुल होते हैं लोअर लेवल एम्प्लॉयर्स के लिए। क्यों होते हैं Financial इंसेंटिव लोअर लेवल? क्योंकि बेचारों की ज़रूरतें कम हो, ज़्यादा होती है और जो सैलरी होती है वो कम होती है। तो बेसिकली हमेशा उन्हें पैसों की ज़रूरत रहती है। तो मैं जो भी छोटे बंदे होते हैं उन्हें थोड़ा सा पैसे का लालच देकर एक्स्ट्रा काम करा सकता हूँ, उनकी एफिशिएंसी को बढ़ा सकता हूँ। तो मॉनेटरी इंसेंटिव, द रिवार्ड और incentive which can be calculated in the terms of money. तो मॉनेटरी इंसेंटिव कौन से हुए? मॉनेटरी इंसेंटिव आपके वो इंसेंटिव हुए जहां पर मैं पैसे का लालच देकर सामने वाले से कोई भी काम करा सकता हूं। These incentives have more psychological, social and security needs active in them. पहली तीन नीड्स को मैस्लो की कौन सी चीज पूरी करती है? Monetary incentive. These are common monetary incentive. सबसे पहले पे और अलाउंस। देखो सामने वाले एम्प्लॉय को मोटिवेट करने के दो ही तरीके हैं।
या तो मैं उसे पैसा दूं या मैं उसे पावर दूं। पावर दूंगा मतलब मैं उसकी वैल्यू को मनी में कैलकुलेट नहीं कर सकता, तो ये non Financial है। पैसा दे रहा हूं, पैसे जैसी कोई भी चीज़ दे रहा हूं, तो ये है आपका मॉनेटरी इंसेंटिव। अब आप समझोगे कि भाई मॉनेटरी इंसेंटिव कितने तरीके से मैं उसे दे सकता हूं। सबसे पहले पे और अलाउंसेस, बेसिक पे जो सैलरी होती है उसे कहते हैं, और अलाउंसेस का मतलब कंपनी कुछ खर्चे भी बियर करती है, जैसे आपके ट्रैवलिंग के, आपके मोबाइल के, तो ये सब चीज़ें। तो regular increment in salary every year and a great allowance of act as a good motivator. तो देखो मोटिवेटर्स का मतलब वो चीज़ें जो बंदे को मोटिवेट करती हैं, जो बंदे को उत्साहित करती हैं। तो in some organisation pay hikes and allowance are directly linked with the performance of the employee. एक बंदा जितना अच्छा काम करेगा उसकी सैलरी भी उतनी होगी और उसके बाद वो बंदा जो है उससे ज़्यादा अलाउंसेस भी दिए जाएंगे। To get increment and allowances employee has to perform with the best ability. और हर बंदा अगर चाहता है कि भाई उसकी सैलरी बढ़ती रहे तो उसे परफॉर्म करना पड़ेगा, अपना बेस्ट देना पड़ेगा, तब जाकर उसे मार्केट में पैसा ज़्यादा कमाने का मौका मिलेगा। प्रॉफिट शेयरिंग की बात करें तो the organisation offer share in profit to employees as common incentive for encouraging working efficiently. तो भाई कई बार कंपनी जो है अपने कोर बंदों के साथ, अपने मेन बंदों के साथ अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा शेयर करती है जिन लोगों की वजह से वो प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है। Under profit sharing generally company fix a percentage of profit and if percent profit exceeds that percentage then surplus profit is distributed among employees. तो कंपनी फिक्स करती है भाई 20% से ऊपर जितना भी प्रॉफिट हुआ वो हम एम्प्लॉयज में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, तो से 25% प्रॉफिट हुआ तो वो जो 5% था वो एम्प्लॉयज को हम प्रॉफिट शेयर कर देंगे। उसके बाद को पार्टनरशिप और स्टॉक ऑप्शन, साफ-साफ मैं सामने वाले बंदे को अपनी कंपनी के शेयर दे देता हूं, उसको management में हिस्सा देता हूं। कौन से, सबको नहीं, जो मेन बंदा है जिसकी वजह से हमारी कंपनी को फायदा हो रहा है, मैं चाहता हूं वो मेरी कंपनी को छोड़कर ना जाए, तो कई बार मैं उस बंदे को क्या करता हूं, शेयर्स दे देता हूं, management में हिस्सा दे देता हूं, ताकि वो अपनी कंपनी समझे और एक बेस्ट एफर्ट के साथ काम करे। बोनस, बोनस मैं ईयरली देता हूं, परफॉर्मेंस बेस पर देता हूं। जो एम्प्लॉय सबसे अच्छा काम करता है उसे सबसे ज़्यादा बोनस देता हूं, जो एम्प्लॉय वीक काम करता है उसे थोड़ा सा बोनस देता हूं। ये कभी-कभी ओकेजन पर यानी किसी फेस्टिवल त्यौहार पर दिए जाते हैं, जैसे दिवाली बोनस, ईयरली बोनस, तो ये सब चीज़ें ऐसे होंगी। उसके बाद हमारे कुछ और इंसेंटिव आ जाते हैं, कमीशन देता हूँ।
बेसिकली कमीशन जो है हमेशा वो सेल्स डिपार्टमेंट बोल होती है, भाई आपने इतना सेल्स कर दिया, आपने इतना टारगेट अचीव कर दिया, तो मैं आपको पाँच परसेंट कमीशन एक्स्ट्रा दूंगा आपकी बेसिक पे और अलाउंसेस से। उसके बाद productivity linked wages wage system, ये वाला सिस्टम हमने पढ़ा था आपके प्रिंसिपल ऑफ management चैप्टर में। तो बेसिकली ये है, आपने कहा कि भैया जो जितना ज़्यादा सामान बनाएगा उसे उतनी ज़्यादा सैलरी हम देने वाले। तो there are certain wage rate plan which offers higher wages for more productivity. जो वर्कर ज़्यादा सामान बनाएगा उसे ज़्यादा तनख्वाह मिलेगी, जो वर्कर कम सामान बनाएगा उसे कम तनख्वाह मिलेगी। उसके बाद रिटायरमेंट बेनिफिट की बात करें, भाई जब बंदा हमारी कंपनी को छोड़कर जाएगा तब हम उसे प्रोविडेंट फंड, ग्रेचुटी, ये सब चीज़ें देंगे, पेंशन भी देंगे। तो कई बार गवर्नमेंट कंपनियां ऐसा करती हैं ताकि एम्प्लॉय मोटिवेट रहे। उसके बाद पर्क्स और फ्रिंज बेनिफिट्स। कई बार क्या होता है, कंपनी पैसे ना देकर आपको फैसिलिटी दे देती है। क्या मतलब, कंपनी ने मुझे किराया ना देकर घर का, मुझे घर ही दे दिया, अपने क्वार्टर्स दे दिए रहने के लिए, तो मेरा किराया बच गया। तो इसीलिए वहां पर लिखता है it refers to the special benefit, जैसे medical facility, free education children, housing facility. These benefits are above and over salary. तो these extra benefit are related with the performance of employees. Done. तो ये बेसिकली वो चीज़ें हैं जो एक लोअर लेवल के एम्प्लॉयज़ को हेल्प करती है ज़रूरत से ज़्यादा काम करने के लिए। इसके बाद आपके पास आ जाता है non monetary benefit. Non monetary benefit आपके non financial incentives more powerful for higher employees. ये ब-, जो आपके, अ, अ, इंसेंटिव होते हैं ये पावरफुल एम्प्लॉयज़, मोर पावरफुल होते हैं किसके लिए, हायर लेवल एम्प्लॉयज़ के लिए। तो money is not the only motivator, money ही एक हथियार नहीं है जिससे काम करवाया जा सके। The employees are more esteem and self actualization need active in them. तो कई बार लोगों को पावर चाहिए होती है, वो अपने एक्चुअलाइजेशन नीड के लिए काम कर रहे होते हैं, तो कई बार हमें उन्हें पावर देनी पड़ती है, वो पैसे से काम नहीं करते। तो स्टेटस की बात करें तो भाई status is a rank, authority और responsibility. Higher status, higher rank हर बंदे का एक एम होता है। भाई जैसे सपोज करो भाई मैं यूपीएससी का एग्जाम देता हूँ, मेरे माइंड में आता है मेरे गाड़ी पर लाल बत्ती लगी हो, तो that is a rank, authority, responsibility, power एक जो बंदा हर चीज़ के ऊपर लगा रहता है। उसके बाद ऑर्गेनाइजेशन का क्लाइमेट। ऑर्गेनाइजेशन क्लाइमेट का मतलब होता है the relation between superior and subordinate, the direct influence over the behaviour of a member. Positive approach, भाई इसका मतलब है सुपीरियर और जूनियर यानी सीनियर और जूनियर का रिलेशन कैसा है। सीनियर अगर जूनियर को Importance देता है, सीनियर अगर जूनियर की सारी बातों को फॉलो करता है, तब आपके पास ये चीज बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद हो जाती है। तो वो एक पॉजिटिव environment क्रिएट करता है, मिलजुल कर काम करने की फीलिंग को डेवलप करता है, ये बहुत ज़रूरी है।
इसके बाद आपके पास आ जाता है कैरियर एडवांसमेंट। कैरियर एडवांसमेंट का मतलब है कि अगर मैं सामने वाले एम्प्लॉय को कैरियर में बढ़ोतरी देने में हेल्प करता हूं ताकि वो अपने कैरियर को बूस्ट कर सके मेरी कंपनी में रहकर, तो वो ज़्यादा काम कर सकता है। इसके बाद जॉब एनरिचमेंट, नाम से ही पता लगा जॉब को एनरिच करना है, असाइनमेंट ऑफ चैलेंजिंग जॉब। एक एम्प्लॉय बार बार सेम काम करते करते बोर हो जाता है, बोर हो जाता है तो उसे Motivation या किक नहीं मिलती। तो बेसिकली मुझे क्या करना है, उस जॉब को और चैलेंजिंग और चैलेंजिंग और चैलेंजिंग बनाते रहना है। एम्प्लॉय रोज नया काम करे, रोज नई चीजें सीखे, यही है इसका मतलब। तो by offering challenging job, autonomy of perform job, interesting job, employee get satisfy and they are motivate. जब वो डेली नया काम करेगा, नई चीजें सीखेगा, तब जाकर वो क्या होगा, मोटिवेटेड होगा, एनर्जेटिक होगा। एम्प्लॉय रिकॉग्नाइजेशन, कई बार होता है ना, जैसे क्लास की टीचर, भाई मेरे अच्छे मार्क्स आते हैं तो सारे बच्चों से क्लैपिंग कराती है, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। तो एम्प्लॉय के साथ भी हमें यही करना चाहिए, performance of the year, performer of the year, से स्टार ऑफ द मंथ, ऐसे कुछ अवार्ड्स भी उन्हें देने चाहिए। इससे ईगो सेटिस्फेक्शन होती है। Whenever the good efforts by positive attitudes are shown by subordinates, it is superior in public and it is good for it is it is good for employees. ठीक है, इसके बाद आपके पास आ जाता है जॉब सिक्योरिटी। इसके बाद आपके पास आ जाता है job security. Job security means life time bonding between employees and organisation. Job security का मतलब है भाई जब तक मैं काम करूंगा मुझे कंपनी सिक्योर रखेगी, मुझे कभी भी वो कंपनी रास्ते में निकाल नहीं देगी। Giving the permanent and confirmation letter. Job security ensure the safety and security needs but may it have negative impact. Once the employees get secured they lose interest in the job. भाई इसके कई फायदे भी हैं। मैंने कहा जी मैं आपको निकालूंगा नहीं, आप मेरे यहाँ पर परमानेंट एम्प्लॉय और लंबे समय तक काम करोगे। जैसी मैं ये बात कहता हूँ तो कई एम्प्लॉयज़ काम करना छोड़ भी देते हैं। तो इसके पॉजिटिव फैक्ट भी हैं और नेगेटिव भी। एम्प्लॉय को पार्टिसिपेशन देना चाहिए, यानी वो management में डिसीजन दे सके, वो management में हेल्प कर सके, यही सारे मौके उसे भी देने चाहिए। तो it involving employees in decision making specially when decisions are related to worker. तो जब भी हम कोई वर्कर से रिलेटेड डिसीजन लेने वाले हैं तो एम्प्लॉयज़ को उसके अंदर इंक्लूड करना चाहिए, उनकी राय भी पूछनी चाहिए ताकि वो सेटिस्फाई रहे, भाई कंपनी हमारे बारे में भी सोचती है। एम्प्लॉय एम्पावरमेंट, कई बार हमें एम्प्लॉय को फ्रीडम देना चाहिए।
हर बार उसके ऊपर मंडराते नहीं रहना चाहिए, हर बार उसके ऊपर नज़र नहीं रखनी चाहिए, कभी-कभी उसे पंख फैलाने का मौका भी देना चाहिए। This empowerment develops the confidence in the employees. ये एम्पावरमेंट एम्प्लॉयज़ के कॉन्फिडेंस को बिल्ड करती है। They use a positive skill to prove that they are performing best whenever freedom is given to them. तो जब हम भी उसे हम फ्रीडम देते हैं तब वो और भी ज़्यादा अच्छे से काम कर पाता है। तो यही थे हमारे Financial और non Financial incentive या मॉनेटरी और नॉन मॉनेटरी इंसेंटिव। इसके बाद हमारा लीडरशिप का टॉपिक आ जाएगा, ये हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thank you.